Brought to you by Infinix.
Infinix smartphones पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
पहली सुर्खी जुड़ी है एक दुखद हादसे से। अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी सियांग जिले में आज सुबह सेना का एक रुद्र हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया। आर्मी एविएशन कोर का यह हेलीकॉप्टर तूतिंग जिला मुख्यालय से करीब 22 किलोमीटर की दूरी पर हादसे का शिकार हुआ। सेना के प्रवक्ता के मुताबिक इस जगह सड़क के रास्ते पहुंचना संभव नहीं था, इसलिए हवाई रास्ते से बचाव टीम को भेजा गया। हेलीकॉप्टर में दो पायलट समेत पांच लोग सवार थे। इन सभी की मृत्यु की पुष्टि हो चुकी है। इसी महीने की पाँच तारीख को भी सेना का एक चीता हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, जिसमें एक पायलट की मौत हो गई थी। आज दुर्घटनाग्रस्त हुआ रुद्र एक स्वदेशी आर्मर्ड हेलीकॉप्टर है, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एचएएल ने ध्रुव हेलीकॉप्टर में बदलाव करके बनाया। इसका इस्तेमाल भारतीय वायुसेना और सेना में होता है। आज वाला हादसा मिला लें तो दो साल से भी कम वक्त में ये तीसरा रुद्र क्रैश है। सेना ने जांच के आदेश दे दिए हैं। रक्षा बीट से ये एक और अपडेट है। भारत ने आज ओडिशा के तट से अग्नि प्राइम मिसाइल का फिर सफल परीक्षण किया। जैसा कि नाम से जाहिर है, अग्नि प्राइम अग्नि मिसाइल परिवार का ही एक हिस्सा है। जी, अग्नि कोई एक मिसाइल नहीं, मिसाइलों की सीरीज है। सारी अग्नि मिसाइलें सामरिक महत्व की होती हैं, क्योंकि इससे परमाणु बम दागा जा सकता है। इसीलिए ये मिसाइल सेना की आम यूनिट्स के पास न होकर स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के पास रहती हैं। भारत के पास अग्नि वन से अग्नि फाइव तक मिसाइलें हैं जो 8000 किलोमीटर तक हमला कर सकती हैं। आज जिस मिसाइल का परीक्षण हुआ है उसके नाम में प्राइम लगा है, यानी अग्नि मिसाइल का उन्नत संस्करण। मिसाइल का वजन भी कम कर दिया गया है ताकि वो ज्यादा ईंधन और विस्फोटक ले जा सके। फिलहाल इसकी रेंज 2000 किलोमीटर तक बताई जाती है। आज वाले परीक्षण के साथ अग्नि प्राइम ने सफल परीक्षणों की हैट्रिक बना दी, यानी अब मिसाइल की तकनीक और क्षमता को भरोसे लायक माना जा सकता है। फिलहाल फिलहाल मिसाइल के डेवलपमेंट ट्रायल्स चल रहे हैं जो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ करवा रहा है। इसके बाद यूजर ट्रायल्स होंगे जिसमें स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के लोग खुद मिसाइल को चलाकर देखेंगे। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो मिसाइल स्ट्रेटेजिक कमांड के सुपुर्द कर दी जाएगी और विधिवत इसका उत्पादन भी शुरू कर दिया जाएगा। दूसरी सुर्खी ये सुप्रीम कोर्ट से है। नियमित रूप से कोई ना कोई याचिका सुप्रीम कोर्ट के सामने आती है जो पूरी तरह से बेसिर पैर होती है। आज भी ऐसा ही हुआ जब एक शख्स ने यह कहते हुए याचिका लगा दी कि उसे भारत का राष्ट्रपति बना देना चाहिए। इस शख्स का नाम है किशोर जगन्नाथ सावंत। सावंत का दावा कि वो बीते 20 बरस से पर्यावरण पर काम कर रहे हैं और चूंकि उन्हें राष्ट्रपति चुनाव लड़ने नहीं दिया गया तो उन्हें राष्ट्रपति बनाने का आदेश पारित किया जाए, साथ में तनख्वाह भी दी जाए। इस पर कोर्ट ने कहा कि सावंत चाहे तो सरकार की नीतियों का विरोध कर सकते हैं, लेकिन इस तरह की याचिकाएं नहीं लगा सकते। साथ में न्यायालय ने कोर्ट की रजिस्ट्री से कहा कि आइंदा सावंत की ऐसी याचिकाएं स्वीकार न की जाएं।
ऐसी एक और याचिका सुप्रीम कोर्ट में लगी थी, जिसमें मांग की गई थी कि ताजमहल का असली इतिहास मालूम करने के लिए शोध की अनुमति दी जाए, क्योंकि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था। कोर्ट ने इस याचिका को भी रद्द कर दिया। दर्शक जानते ही हैं, बीते दिनों में लगातार ताजमहल को लेकर कई उल जलूल दावे हुए। कोई कहता है कि तहखाना खुलवा कर दिखाओ, कोई कहता है कि वो जमीन तो मेरी है, लेकिन अब तक अदालतों ने ताजमहल को बचा कर रखा है। एक तरफ बेसिर पैर की याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट का वक्त बर्बाद कर रही हैं, दूसरी तरफ कई अहम मामलों की सुनवाई नहीं हो पा रही। संभवतः इसीलिए आज सीजेआई यूयू ललित ने लंबित मामलों की लिस्टिंग पर चिंता व्यक्त की। लिस्टिंग यानी तारीख लगना, जिस दिन अदालत किसी मामले पर सुनवाई करती है। सीजेआई यूयू ललित ने कहा, कम से कम 400 मामले सुनवाई के लिए तैयार थे, लेकिन कोल्ड स्टोरेज में डाल दिए गए। ये गंभीर मामला है, हम अब एक एक मामले में लिस्टिंग न होने के कारण पता लगाएंगे। इस तरह रजिस्ट्री द्वारा मामलों को लिस्ट न करना न्याय के रास्ते में बाधा पैदा करता है। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक और याचिका खारिज की, जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी ने लगाई थी। टेनी चाहते थे कि प्रभात गुप्ता हत्याकांड मामले में अंतिम सुनवाई इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ की जगह इलाहाबाद में हो, लेकिन अब यह तय है कि फैसला लखनऊ से ही आएगा। जुलाई 2000 में लखीमपुर के तिकुनिया गांव में प्रभात गुप्ता नाम के शख्स की हत्या हो गई थी। इल्जाम लगा अजय मिश्र टेनी समेत चार पर। 2004 में निचली अदालत ने टेनी को दोषमुक्त कर दिया। इसी साल टेनी को इस मामले में फिर ऊपरी कोर्ट से भी जमानत मिली। इस फैसले को गुप्ता परिवार ने इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ में चुनौती दी थी। टेनी के लिए यह तीसरा बड़ा झटका है। इससे पहले वो केस ट्रांसफर कराने की मांग के साथ हाईकोर्ट गए थे, जहां याचिका खारिज हो गई थी। फिर टेनी ने हाईकोर्ट में ही याचिका लगाकर केस की मीडिया रिपोर्टिंग पर रोक लगवानी चाहिए, यह याचिका भी खारिज हो गई। और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया है कि केस ट्रांसफर नहीं होगा। दर्शक जानते ही हैं कि टेनी के बेटे पर भी 2021 के लखीमपुर हिंसाकांड में गंभीर आरोप लगे हुए हैं। तीसरी सुर्खी है महाराष्ट्र से। सूबा बिजनेस एज यूजुअल की तरफ लौटता जा रहा है। कैसे हम बताते हैं। महाराष्ट्र की शिंदे फडणवीस सरकार ने सीबीआई को अपने यहाँ जांच करने के लिए जनरल कंसेंट दे दी। दर्शक जानते ही हैं, सीबीआई एक केंद्रीय एजेंसी है और कानून व्यवस्था है राज्य का विषय। इसीलिए जब सीबीआई को किसी सूबे में जाकर कार्रवाई या जांच करनी होती है तो सूबे की सरकार से अनुमति लेनी होती है। ये अनुमति केस बाय केस बेसिस पर मिलती है। जनरल कंसेंट का मतलब होता है कि सीबीआई को बार-बार अनुमति नहीं लेनी होगी, ओवरऑल अनुमति मिल गई। जैसे जैसे केंद्रीय एजेंसियों का ताप बढ़ा, देश में ज्यादातर विपक्षी जो पार्टियां हैं उनके द्वारा जो रूल किए जा रहे राज्य हैं, उन्होंने सीबीआई को दी जनरल कंसेंट को वापस ले लिया है। महाराष्ट्र में चल रही महाआघाड़ी सरकार ने भी ऐसा ही किया था, लेकिन अब भाजपा ने शिवसेना के शिंदे धड़े के साथ सरकार में वापसी कर ली तो सीबीआई को जनरल कंसेंट फिर मिल गई। इसका मतलब महाराष्ट्र में आने वाले दिनों में ईडी के साथ साथ सीबीआई के और भी सक्रिय दिखने के अनुमान हैं।
अगली सुर्खी का संबंध देश के पूर्व गृह मंत्री और कांग्रेस नेता shivraj patil के बयान से है। पहले बयान सुनिए, फिर आगे की बात।
Jihad की बात भी कभी कब आ जाती है? Jihad की बात तब आ जाती है जबकि सारे मन के अंदर स्वच्छ विचार होने के बाद भी, अगर उस प्रकार से काम करने की कोशिश करने के बाद भी अगर कोई वो समझता नहीं है, वो नहीं करता है, तो कहा जाता है को आपको अगर शक्ति का उपयोग करने का है तो वो करना चाहिए। और वो सिर्फ कुरान शरीफ के अंदर नहीं है, वो महाभारत के अंदर, महाभारत के अंदर जो Geeta का जो भाग है उसके अंदर भी श्री कृष्ण की अर्जुन को भी Jihad की बात ही कहते हैं।
shivraj patil लंबे समय बाद चर्चा में आए और आते ही कांग्रेस के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी। एक किताब जो वरिष्ठ नेता मोहसिना किदवई ने लिखी, उसके विमोचन के दौरान Jihad और Geeta को एक लाइन में पिरो दिया। बीजेपी को बैठे बिठाए हमलावर होने का मौका मिल गया। कांग्रेस को हिंदू विरोधी बताते हुए जवाब की मांग की जाने लगी। सुनिए बीजेपी ने क्या प्रतिक्रिया दी।
कांग्रेस का जो है वो देश की संस्कृति और देश के जो संस्कार हैं और देश की जो सनातनी सोच है उस पर जिस तरह का आप इस तरह की बात करके आप हमला करेंगे तो ये अपने आप में कांग्रेस का खुद कबाड़ा करने को तैयार बैठे हैं। अब कांग्रेस में दिक्कत ये हो गई कि कांग्रेस का हर नेता जो है वो कुल्हाड़ी पैर पे नहीं मार रहा, बल्कि कुल्हाड़ी लेके जेब में घूमता है कि जहाँ मिले वहीं पे अपने कांग्रेस के पैर पे मारो।
शाम होते होते बीजेपी जब सीधे कांग्रेस अध्यक्ष और गांधी परिवार से सवाल पूछने लगी तो फिर कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश को इस विवाद पर पार्टी की तरफ से सफाई जारी करनी पड़ी। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि मेरे वरिष्ठ सहयोगी shivraj patil ने कथित तौर पर भगवत Geeta पर कुछ टिप्पणी की जो अस्वीकार्य है। इसके बाद उन्होंने सफाई दी है। हालाँकि इस मुद्दे पर कांग्रेस का स्टैंड एकदम स्पष्ट है। भारत की संस्कृति में भगवत Geeta एक अहम स्तंभ है। साफ था कि कांग्रेस ने shivraj patil के बयान से किनारा कर लिया। उसके बाद shivraj patil की सफाई भी आई। सुनिए।
ये आप देखो कि आप इस चीज को आप Jihad बोलेंगे क्या?
नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं
आप इस, इस श्री कृष्ण ने भगवान को अर्जुन को करने के लिए इसको Jihad कहेंगे क्या आप?
नहीं कहेंगे बिल्कुल।
नहीं कहेंगे। यही मैं कह रहा था। तो ये कुरान शरीफ के अंदर जो Jihad की बात की गई है वो ये है कि कोई आदमी भगवान एक है समझकर उसका रूप नहीं है, उसका रंग नहीं है, उसकी मूर्ति नहीं बनाना है, ये जू धर्म के लोगों ने सबसे पहले बताया।
आखिरी सुर्खी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उत्तराखंड दौरे से जुड़ी है। सुबह सुबह आपने टीवी चैनलों पर देखा होगा, पीएम मोदी ने पहले केदारनाथ धाम और उसके बाद बद्रीनाथ धाम में दर्शन किए। ये छठवां मौका था जब पीएम मोदी केदारनाथ पहुँचे थे, लेकिन इस दौरान सिर्फ धार्मिक दौरे नहीं हुए, सरकारी काम भी हुए। पीएम मोदी ने सूबे में 3,400 करोड़ रुपए के कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास किया। इसमें केदारनाथ और हेमकुंड साहिब के लिए रोपवे का प्रस्तावित निर्माण भी शामिल है। पीएम मोदी चीन सीमा पर बसे भारत के आखिरी गाँव तक भी गए। वहां क्या कहा, सुनिए।
जब बॉर्डर किनारे सड़क बनाने के लिए भी दिल्ली से मंजूरी लेनी जरूरत पड़ती थी। हमने ना सिर्फ इस बाध्यता को समाप्त किया, बल्कि बॉर्डर किनारे अच्छी सड़कें बनाने पर, तेजी से सड़कें बनाने पर जोर दे दिया। अब पहाड़ी राज्यों की कनेक्टिविटी को और बेहतर बनाने के लिए हमने विशेष तौर पर जैसे सागरमाला है, वैसे भारतमाला है, वैसे अब पर्वतमाला का काम आगे बढ़ने वाला है।
आज के Lallantop शो में इतना ही। दिवाली साल भर का त्योहार, परिवार के साथ मनाया जाने वाला त्योहार। Lallantop परिवार की तरफ से इस बृहत्तर परिवार को, करोड़ों दर्शकों के परिवार को दीपोत्सव की खूब शुभकामनाएं। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए। शुभ रात्रि। मिटाने खबरों का गैप रोज रात आठ बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें Lallantop ऐप।